साथ्यों नमस्कार गूड इवनिंग कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं बहुत ये अच्छे होंगे जब अजस्त होंगे और आप अपने और अपने पूरे परिवार का ख्याल ठिक से रहे होंगे मेरा नाम है प्यूस्तमार मैं जारकन के गृड़ी से विलॉंग करता हूँ और आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज के सेशन का यूपी के एक लिडर से आप लोग को आज मिलने का मौका मिलेगा बहुत दिनों के बाद वो आपको बताएंगे आज नेटवर्क मार से क्या लाब होता है और यहां पर सक्सेस का राज कैसे होता है कि हम अपने बिजनस को ग्रोग कर सकते हैं MLM को जानना MLM को सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब तक हम इसके ABCD हिंदी में बात करें तो अगर नहीं जानेंगे तब तक हम एक बहुत बड़ा बिजनस यहां पर नहीं कर सकते हैं आप अपने बिजनस को ग्रोग कर सकते हैं बहुत ही बढ़ियां कुछ-कुछ लोगों की और वे ज्वैनिंग आ रही है मैं एज होस्ट आज हूं आज हमारा से नहीं है आज का दिन है मिश्टर हारी कुमार भासकर्फ जोगी यूपी के रहने वाले हैं तो उनका आज आज ह हमारा हम लोगों को मौका मिलेगा उनके मुखागनी से सुनने का मौका है बहुत अच्छा लीडर हैं बहुत अच्छा काम करते हैं उनका नौलेज बहुत अच्छा है हम लोगों से बहुत ज़्यादा सेनियर हैं और बहुत अच्छा नोलेज वो रखते हैं तो बहुत अच पूल मिला करके नाइन पाटिसेपेंट्स हो चुके हैं और भी हमारी संख्या बढ़ रही है एक सक एक मिनिट या दो मिनिट का और हम लोग इंतजार करेंगे उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे आज के सेशन की और तब तक मैं एक बार हरी कुमार भासकर सर को मैं देखना चा आएंगे हमारे बीच वो पहुंच चुके हैं और बहुत-बहुत स्वागत है आपका हरी कुमार भासकर सर आप हमारे मंच में बस कुछ ही सकेंड में आप हमारे बीच आएंगे और मैं आपके पास अन्यूर्ट का उप्शन में आपको भेजूंगा तब तक के लिए आप ज आज का सेशन होगा क्योंकि कहीं न लोग अगर एक बढ़ियां चीजों को समझते हैं ऐक बढ़ियां चीजों को अपने अंतरात्मा में ढालते हैं तो वहीं चीज्ज हमको सामने में देखने को मिलता है आप जब भी बिजनेस करते हैं तो अगर आपकी अंदर का वहाई है दुन्या की कोई ताकत आपको नेगेटिव नहीं कर सकता है और अगर आपके अंदर का confidence अगर लो है तो सामने वाला बंदा के सामने आप प्रास्त हो सकते हैं जी हम फ्रेंड तो सबसे पहले अपनी confidence को पढ़ाई किसी भी बात को अगर अब रखते हैं सामने चाहिए वो प्रोड डेक्ट का कोई हमारा रिनेटस नोवा हो नोवाइस्टीन हो चाहिए कोई भी प्रोड डेक्ट हो तो एकदम बढ़ियार परिकेस है उसका जो भी इंग्रीडियेंट है उसके बारे में आपको ज हसकर सरकों करने का समय चला है एक वा हम्स तमई देखना चाहेंगे सात बस के बारण में हो चुके हैं और कूल बूला करके हम लोग दस और चुके हैं तो अब भी तार श्चाहिए हैं आप अब वह समय आ चुका है जिसे मैं देख पा रहा हूं कि मनोई यादर सर ने अपने वीडियो को और मुस्क पुरा रहे हैं तो अपने साइट से आप अन्मूट करें उसके साथ-साथ आप हमारे पूरे रिनोबियंस को बताएं कि सर ईमेल्मुट क्या होता है उसकी ताकत क्या है और आप हमें बताएं कि लोग यहांसे आगे इस हरीके से बढ़ सकते हैं तो आज के ग्रेट लीडर मिश्टर हरीकुमार भासकर सर स्वागत है सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हमारे इस गिरिदी के जूं इटिंग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है सब्सक्राइब करता हूं सबसे पहले मैं धन्यबाद करूंगा अपने इसके बाद मैं धन्यबाद करूंगा अपने गुरु और महागुरु को इसके बाद धन्यबाद करूंगा हमारे गुरु के गुरु महागुरु प्यूसर का इसके बाद धन्यबाद करूंगा रेनाटर स्वेलनेस के सभी प्राविल इंटेट के फ्रावंडर मिश्टर सुनकर नाइब जी के और पूरे मेनेजमेंट का हूँ दोस्तों मैं हरिकमार भासकर गाजी पर उपी से बिलोंग करता हूँ दोस्तों आज मुझे बहुत खुशी की बात है कि आज हम जुब सेंशन पच्चिव गेश्ट के लिए आमनतित किया गया है तो दोस्तों हम सर का धन्यबाद करेंगे दोस्तों कि आप लोग डायरी और लेकर बैठें कि क्योंकि जो भी आपको यहां पर बताए जागी आपको एक एक पॉइंट को आपको जरूर नूट करना है सिए हैं तो दोस्तों आज का जम्मारा सबसे पहले हम उसकि अरे में मुझे आप आप, और उम्रिदिल यह शय तरह दोस्तों कि आपको सबसे पहले अमेरिका से सुरू हिः जो की अमेरिका में 50-60% के लगवग में जो काम नेटो माकेटिंग काम करते हैं और पूरे 20 में नेटो माकेटिंग काम किया जा जा तो दोस्तों हमारे इंडिया के अंदर में सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों में बताना चाहूं कि नेटो माकेटिंग आज की जमाने में बहुत ही अच्छा बिजनस है क्योंकि क्योंकि कहा जाता है कि नोकरी में कुछ भी ने रखा हुआ है अखिकत तो यह है कि आज मुक्तर दर्ढ़ के जिता आ रहा है स्थिति अंदर मिस्तों बहुनिस में तो बहुता है छटे मैं नह पर यहां पर जीवच भार अपनी टीम बना ली, तो आप अपने जिन्दगी दिल खोल कर जी सकते हैं। जिन लोगों ने विश्वास किया था, आज वह सभी लोग इस बिजनेस के साथ जूट कर बहुत सारी चीजों आ चुके हैं। यह पाने के राश्ते पर चल रहे हैं। जैसे नेटरोक मार्केटिंग करने से आपको क्या-क्या मिलेंगे, तो सबसे पहले आपको समय का अजादी मिलेगी, आर्थिक अजादी मिलेगी, परिवार के इस तरह अच्छा बस्वास अच्छे मिलेगी, दूसरों की मदद करके अपने आप में खुशी मिलेगी, और आपके देश-विदेश घूमने का मौका मिलेगा, और आपके जो भी सपने हैं, आपका पूरा होगा, और आपके खुद की पहचान और महान सम्मान मिलेगा, क्योंकि यह दुनिया का महान अतुलियर बिजनस है, हमें भबिस्ट को दे सबसे सफल आमिर वही है, सबसक्ता है, जिसके पास बड़ी टीम होगी है, आज जिन्होंने जितने भी बड़े बड़े उतक पती हैं, क्यों है, क्योंकि उनके पास बड़ी टीम है, जिसे आपर रिलाइंस हो गया, ठाटा हो गया, गिरला हो गया, बोदी हो गया, केर हो गय के लिए पैसा चाहिए वो आदमी के पास नहीं है तो बड़ी टिम पैसे बनेगी तो दोस्तों का जाता है इक गरीबी में पैदा होना हमारे हाथ में नहीं है लेकिन अमिर होना याना होना हमारे हाथ में हैं तो दोस्तों वो जमाना जा चुका है जब बड़ी पुंजी लगा तो दोस्तों आज का जमाना है इन्फोटेक का यानि की नई सुचनी कितिवरकिति को पकड़ना और लोगों को सामने उप्लोज विकराओं दोस्तों अगर आपने ऐसा कर लिया तो पैसा की कोई से ही आता है जैसे बजार में भरी तो पत्ते साथ में आज आते हैं तो दोस्तों देर की सबाद की है, अभी तो हम जिन्दगी सम्झोते करके काट रहे थे, अब समय आचुका है अपने खंदान का थियास लिखने का, अपनी पहचांद बनाने का, में तो दोस्तों सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जो कितने बाजवेक पा कि समय कम है, दूसमन मजबूत है, दूरी ज्यादा है, खुशी की बात है, कि रिनाटर स्वेनलस हमारे पास है. तो दोस्तों, मैं आपको एक जीवन के सचाई बताना चाहूंगा, कि जो जब इनसान की जनम होती है, जनम से लेकर की मिर्टू तक की सफर की मैं आपको कहानी बताना चाहूंगा, कि सचाई क्या है. तो दोस्तों, क्या होता है जीवन के सचाई में, कि जब हम 65 बर्च की आयू में पहुचते हैं, तो 36 परसेंट लोग दुनिया से बीदा हो जाते हैं, यानि कि उनकी डेथ हो जाती है. चोवन परसेंट लोग आसित हो जाते हैं, यानि किसी कूपर में डिपेंट हो जाते हैं, जिसे उनके बेटे हो गए, या उनके पोते हो गए, या किसी कूपर हो डिपेंट हो जाते हैं, और 0.5 परसेंट लोग 35 बर्च की नोकरी के बाल में दूसरी नोकरी कर रहे हैं, या नोगे ढूंडने की तमन्ना रखते हैं और चार परसंट लोग के पास पैसा तो है लेकिन समय का अभाव है और लाश्ट में आपको 0.1 से पर लोग ही सिर्फ वही मायने में जीते हैं जिनके पास अर्थेक सोतंत्ता समय के जादे स्वंग की पाचान अम दूसरों की मदद करत हैं और खुशी-खुशी जीवन जीते हैं तो दोस्तों देर की इस बात की है आपका समय आ चुका है सिर्फ आपको निन्ने लेकर के निन्ने ले डालिये और कुट पढ़िये मैदान ये जंग में मत सुनो लोगों की सिर्फ सुनो अपनी दिल की बात सबसे बड़ा है रोग क्या कहेंगे लोग लहरों से डर करनों का पार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती और निकम्मे वालों की कभी जय जय कार नहीं होती कि दोस्तो कि सबसे पाहले आप लोगोंने जना के प्र्य Ehren जीवन की एक लोको निन उसकी में नोपर लोगों को जलत मता ना शाओंगा तो यह हमारा मने भारा सरकार के दुबारा सच क्या हुआ है कि एक परिवार को चलाने के लिए उने सो चालिश इस्वी में 10 उर्पे में परिवार चलता था लेकिन 20 साल वही महाँए बढ़ जाती है तो दोस्तों मैं आप लोग यह जाना चाहूंगा कि हम लोग ना चालिश में पाइदा हुए ना शाट में पाइदा हुए लेकि दोस्तों जो 80 के कर्मे होंगे जो 85 कर्मे होगे जिननपड कर्मे होंगे वो समझ सकते हैं कि मांगाई कितनी आज तक बढ़ चुकी है तो दोस्तों में दोस्तों दस हजार रुप्या जो कमाता था उस समें वो सबसे बड़े उसकी रकम होती थी लेकिन दस हजार उसका परिवार भी चलता था तो दोस्तों मैं यह काना चाहूंगा कि 20 सल के बाद फिर मंगाई बढ़ रही है आप दो देखी रहे हैं कि दोस्तों कि आप एप्रवार को चलाने के लिए एक रुपी के जोड़ पड़ेगी कि इंथा दोस्तों आप लोग बताए कि यह नोठी से कमा सकते हैं ज़्दी आलोक्री से कमा सकते हैं तो आप बोक्स नहीं करहें कि पर गरहें नो को आपको नेथम मार्केटिन जरूर से मधगर हमं ten टो यह लुए के दोस्तोर प्मैंड बोक्सने अपनों बताएं कि में नेटर narcकर दो स्हों में तो दोस्तों में आप आप लोग एक और बताना चाहूंगा कि लिए कि इतनी स्टेज तक पहुंचना पड़ता है कि तर अभी टाइम है सर बिल्कुल टाइम है बहुत अच्छा कंटीनिव एकड़म बताइए को के सरोके दौस्तो सबसे परले इंट्रोंम प्रिक्टिंग में सफलता पारी के लिए पांच सेज का बते कि आप लोग इसको सकते हैं जो मैं बताऊंगा कौश्री अफाला पवश्राइड है कि अ मने suits स्थे परले में खानृ 我們 तो कोई सुनता नहीं है, कोई बात नहीं, आप टटे रहना, क्यूट मट करना, यानि छोड़ना नहीं है, आपको लगे रहना है, लगे रहना, इस पोईंट को आप लोग जरू लिखेंगा है, दुसरा स्टेज है, कि दुसरी स्टेज में आप प्लान दिखाएंगे, लोग कहेंगे पहले तुम काम्याब हो जाओ, फिर देखते हैं कोई बात नहीं, चलते रहना है, घबराना नहीं है, प्लान दिखाते जाओ, दिखाते जाओ, प्लान दिखाते जाओ, प्लान दिखाते जाओ, प्लान दिखाते जाओ, अब आती है तिस्रा स्टेज, पिस्तना टिज में क्या करना है इस्तना टिज में आप दिखाएंगे लोग सुनेंगे कुछ लोग जोन करेंगे कि कुछ लोग ज्यादा काम ने करेंगे कोई बात नहीं जाटे रानना है छोड़ना नहीं है चोथा स्टेज में आपको क्या करना है तो आप को प्लां को छोग सुनेंगे ज़वान भी करेंगे कुछ काम नहीं करेंगे लेकिन आपको टठे रहना है थोड़ना नहीं है और पांचवे इस्टिज्म आपको क्या करना है भासकर सर आपकी आवाज रुक चुकी है भासकर सर आप अगर व्यूट हो गए तो अपने आपको अपने मूट करें कि आपका आवाज मूट हो चुका है तो मैंने आपको यहां से अन्मूट का ओप्शन मैंने आपको बेजा है सर केंटिन्यू करें तो दोस्तों आपको क्या करना है यह प्रेश्टिस पांच तक टेके रहे तो आप सफल और काम्याप हो जाएंगे लोग आपको डूड़ेंगे फेस्बूक से एप्पूप से और आपको फोन करके आपसे जुननी के लिए आपको बुलाएंगे आपको बार आर्पन करेंगे तो दोस्तों पांच तेज तक आप डड़ रहें तो आपको सफाता निच करेंगे लिए तो आमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं यह सो लोग कि पांच तक आप जरू करेंगे कि अट यस सर यस सर बिल्कुल बिल्कुल होगा और उमीद करते हैं कि आप भी आज आपका आज का सेशन साइद कंप्लिट हुआ वा वासकर सर क्या मैं सही हूं सर यह वासकर सर क्या मेरी आवाज पहुंच पा रहे हैं आपके पास जी दोस्तों बहुत बहुत च्वागत है और भासकर सर ने बहुत यह अच्छा ट्रेडिंग आज दिया वह वागय में उन्होंने दो चार पॉइंट जो पांच पॉइंट जो बताया बहुत यह अच्छा पांच पॉइंट मुझे आप लोग के समख से बोलना चाहूंगा कि लहरों से डर कर नौका पाध नहीं होती कोचिस करने वालों की कभी हार नहीं होती यह बहुत जबर्जर्ट पॉइंट है और इस पॉइंट को मिथा बच्च ने जब बोला था वाकए में दिमाग और द लगातार चड़ते रहती है तब यागर के सफलता उसको बिलता है सक्सेस करने का सबसे बड़ा पॉइंट मैं आपको बताओं कि आपको हार नहीं मानना है आपको कोशिस करना है प्लान दिखाना इसका में काम क्या है प्लान करना एक बात में बुलू कि अगर खेलना छोड़ सकते हैं उसी प्रकार से हमार है और आप के कॉइं क्याहिए नहीं लगान देना ठर्टाश को मसेधी हो सितक करते हैं कि कृसंगा अगर कोहीं काम करते हैं तो 22 दिन में आत्रेंज गॉने लगता है तो चलते हैं समय हमारे पास 7 बत के 30 मिट हुआ है और 10 मिंट हम पास समय बचाई तो 10 मिट हम वलोग चाहेंगे एक दूसरे से बात करना जो उन्हीं को अप्शन मिलेगा हमारे भासकर संदे बहुत ही अच्छा ट्रेनिंग आज दिया है तो और हमारे आपके पास नमस्कार आपका कि अधर सर्थ यह सर यह सर आवाज आ रही है बहुत दिन के बाद आप जुम मीटिंग में और दूसरा दिन हुआ पलान दे दिया बहुत खुशी लिए कि बहुत अच्छा पलान दिया दिखने के लिए बहुत स्वागत है धन्यवाद सर आपका और दूसरी मैं लेना चाहूंगा हमारे ग्रेट लीडर जो पर अपलोगों से मिलते हैं हमारे पंकेशर बहुत बहुत स्वागत है पंकेशर आपके पास अन्म्यूट का ओपसर मेरे साइट से आपके पास जा चुका शबां बहुत बहुत धन्यवाद की उसर आपका बहुत बहुत धन्यवाद करके मैं चाहूंगा कि हमारे यूपी के लिडर जो कि स्थांदार ने बहुत-धन्यवाद उनका भी और बहुत उनका आज जिसे इसंदा बहुत जबजस तरह नेट अप मार्केटिंग को लेगे और वाक्व में जो उसर ने एक पॉइंट को रखा कि महंगाई वाकर में महंगाई बहुत तेजी से बढ़ रहा है बहुत तेजी से और बढ़ेगी क्यों ने बढ़े गया बाद ही बढ़े रहा है तो मह क कर देंगे ये हमारे लिए नहीं किया वहमारे में किया कोई बात में सरु आप मह看看 कोई भी सरकार के सरकार काम को आप संदार चाहां के लिए बीच को यही जांगा अ सुनूं उनकी बातों को थेंक्यू सर रोकिंग रेनेटास बहुत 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 अच्छे से पलान को बताएं बहुत बहुत अच्छा बात रखें उन्होंने तो हम कहते हैं कि बिल्कुल बताएं सही चीज हमको लगा बट यह कि वीडियो सर जितने लोग हैं जितने पाटिस्पेंड हैं सब कोई डेली वीडियो वान करके बात करें तो ज्यादा मज़ा आए गया और हम लोगों को देखन सब्सक्राइब ना चाहूंगा हमारे ब्रीच इराम नाजसर अगर है तो उनकी वी वानी दोस्ब्द अगर सुन लिया जाए तो बहुत अच्छे लीडर है वो भी हमारे बीच मैं देख पा रहा हूं अगर वो हैंड्रेज करेंगे तो मैं देख पाऊंगा साइद वो दिखने रहे मुझे मुझे वह याद हो सरकी राम नाजसर अभी एडमिट का ओप्शन में आ रहा है इसका मतलब तो कमेंद राम आजसर पार्परेज कहांगा कनेक्ट साइद मीस होगे चली में तब तक लेना चाहेंगे किसी ने आत नहीं उठाया है तो सबसे पहले अरजुन पंडित जी है थो उनके पास अन्मूट को उप्षण जा चुका है अरवारे साइट से आप अपने साइट से आप कर सकते हैं और नेक्ट लेना चाहूंगा किनका माइक ओन है प्लीज आफ कर लें आवाज आ रही है और नेक्ट लेना चाहेंगे हम सुमीच सर के बीच में सुमीच सर आपको आज को अप्सन जा चुका है सुमीच सर पहुंच पा रही हो जी बहुत बहुत स्वागत है है सर अलो सुमीच सर आवाज आ रही है सर बीदम आवाज आ रही है सर रौकिंग देटासर जो भी प्लान बताएं सर उसने अच्छा लगा सर लेकिने थोड़ा हमको पापा को प्रॉब्लम होगे से बात समय मिटिंग नहीं कर पाएं सब्सक्राइब को आपको हरी कुमार भासकर का कौन सा पॉइंट अच्छा लगा यह बात को रख सकते हैं मार्केटिंग बिजनस के बारें बहुत अच्छा लगा सर कुछ तो आपको सब्सक्राइब कर दिया और हमारे पास समय बचाएं अगर कोई कुछ पूछना चाहते हैं कुछ बोलना चाहते हैं देखिए बाते करने से सर मतलब वो बिजनस तो अलग बात होती है हमारी मित्रता जो यहां पर है वो घनिष्ट होती है परड़े हम लोग साम को मिलते हैं साथ बसे उसके बाद कमांडो ट्रेनिंग में हम लोग अच्छा लगता है और अपनी बातों को सिकंदर सर एक पार और हैंड्रेज किये कुछ बूलाँ चाहरे हैं तो उनके पास अन्मीट को प्सन जा चुका है सब्सक्राइब कर देजिए जो नाइट में आट वजे नौ बजे बाद जो मीटिंग है कि तरह कट गई सब्सक्राइब की आवाज आपकी आवाज कट गई है कि आप म्यूट हो चुके हैं आपके पास मैं दुबारा अन्म्यूट को आप्शन बेज रहा हूं जी जी आपकद बोलने का मतलब हलो जिसकर आपके पास अन्म्यूट को अप्शन जा चुका है आप अपने साइट से अन्म्यूट को आप्सन को दवाइए साथ टेक्निकल इसू होने के वज़ा से नहीं हो पार है उनका साथ मेरे क्याल से बहुत बोलने का मतलब है कि रात के आठ बज़े का जो ट्रेनिंग होता है परड़े आप लोग उसमें आईए क्योंकि रिजिकेश पार्टक के दवारे रिजिनल इलाइट का जो भी रेंक वाल समय में एक बहुत ही अच्छा इंकम को हम लोग और आप लोग ले पाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगा समय दो मिनिट बचा है और पंकेश हरको में लेना चाहूंगा कि दो मिनिट में आगर वो कुछ बात को रखेंगे और उसके बाद फिर हम लोग आज के मिटिंग को करेंगे तो पंकेश सर आपके पास अन्यूर का उसन जा जुका जी जी सर बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों को बहुत धन्यवाद कि आप लोग अपना किमती समय दे रहे हैं और किमती समय सर यूहीं वेर समझ जाने दिजे उसका पर दुप्यों करिए जो भी पैसे से परिसान ना हो लेकिन हो सकता है है तो आपका काम उनका मदद करना ठीक है बहुत सारे ऐसे से पॉर्डम होगा उनको सपोर्ट करिए सिंपल समझें सिंपल बात कि एक मैं फिर बात बोलूँगा अजी चीज आप लोग भी जान रहें कि कई ने कई हर चीज का हम होड़ नहीं है कि इसके Кई है नहीं सकता है को मतलब है कि जैसे आप तो इतने सांदर जब हमारे पास प्रोडक्ट है तो लोगों को बताइए ना लोग को बताइए ना उसमें डूप जाई रहाई लोग परिसान है अब आइए तुजरा अब समझ में आपको आएगा कि दिदी हमारे पास ऐसा प्रोडक्ट आप ऐसा यूज किजेगा तो ठीक हो जागा और जितने भी हमारी माताएं बहने महलाएं मंच में जुड़ी हैं उनसे मेरा नुरोध है कि कहीं ने कहीं लेडिस होती हो एक एक घर का समस्या को जानती कि समस्या उनके घर में क्या है तो परमूट करें परमूट करने से अगर आपको दोसो पांसो हजार रुप्या जाता है शरी बोलने से तो क्या दिक्कत है यह तो शुरुवात का होता है उसके बाद क्या आएगा यह तो हम भी नहीं बता सकते हैं ठीक है शुरुवात